गुरु प्यारी संगत जी, राधा स्वामी। संगत जी, आप सभी को पता ही है, आज 14 सितंबर को डेरे में बाबा जी और हजूर जी ने दर्शन दिए थे। आज डेरे में संगत बहुत ज़्यादा आई हुई थी। आज सत्संग से पहले डेरे में अंगदान पर फिल्म भी दिखाई गई थी। उसके बाद पाठी जी ने बड़े प्यारे प्यारे शब्द पढ़े। फिर आठ बजकर चौबीस मिनट पर बाबा जी और हजूर जी स्टेज पर आ गए थे। सबसे पहले बाबा जी ने अपनी गद्दी को माथा टेका। उसके बाद बाबा जी ने अपनी प्यारी संगत की ओर दृष्टि डाली। फिर पाठी जी ने सत्संग शुरू किया। आज पाठी जी ने बकमाल सत्संग फरमाया। आपने फरमाया कि काल का अर्थ केवल समय नहीं है, ये मृत्यु और संसार के चक्कर का प्रतीक है। हम इस जीवन में जन्म लेते हैं, कर्म करते हैं और फिर मृत्यु को प्राप्त होते हैं, फिर से जन्म लेते हैं और ये सिलसिला चलता रहता है। यही काल चक्कर है। ये चक्कर हमें बार बार संसार में खींचता है और इससे बाहर निकलना बहुत कठिन होता है। हमारा असली उद्देश्य इस संसार की मोह माया से मुक्त होकर परमात्मा की शरण में जाना है। जब तक हम इस काल चक्कर में बंधे रहते हैं, तब तक हमें जन्म मृत्यु के बंधनों से मुक्ति नहीं मिल सकती। ये संसार अस्थाई है और इसमें मिलने वाली सभी चीज़ें भी अस्थाई हैं, लेकिन हमारी आत्मा शाश्वत है जो कभी भी नहीं मरती और उसकी मुक्ति का मार्ग परमात्मा की ओर जाने में है। काल से मुक्ति पाने के लिए संत महात्माओं ने कुछ सरल मार्ग बताए हैं। इन मार्गों का पालन करके हम इस बंधन से मुक्त हो सकते हैं और परमात्मा से जुड़ सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण मार्ग है भक्ति। जब हम सच्चे हृदय से मालिक की भक्ति करते हैं तो धीरे धीरे हम संसार के बंधनों से मुक्त होने लगते हैं। भक्ति हमें काल चक्कर से ऊपर उठने का मार्ग दिखाती है। जब मन परमात्मा में रम जाता है तब काल का बंधन हमें प्रभावित नहीं कर सकता।
दूसरा मार्ग सत्संग है। सत्संग हमें सच्चाई के मार्ग पर चलने की प्रेरणा देता है। जब हम सत्संग में भाग लेते हैं तो हमें सही ज्ञान और मार्गदर्शन मिलता है। संतों का संग हमारे विचारों को शुद्ध करता है और हमें ये सिखाता है कि कैसे हम इस संसार से ऊपर उठ सकते हैं। काल से मुक्ति का एक और महत्वपूर्ण साधन है सेवा। जब हम निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं तो हमारी आत्मा शुद्ध होती है और काल के बंधन ढीले होने लगते हैं। सेवा हमें मोह माया से दूर करती है और हमें मालिक के करीब लाती है। आत्मा को जानना और समझना ही मुक्ति का मार्ग है। जब हम ये समझते हैं कि हम केवल ये शरीर नहीं है बल्कि एक शाश्वत आत्मा है, तब हमें संसार के दुख और काल चक्कर से डर नहीं लगता। जब हम अपने मन को नियंत्रित करके ध्यान में लीन होते हैं तो काल चक्कर का प्रभाव हम पर कम होने लगता है। इसके साथ ही परमात्मा के नाम का स्मरण हमें इस संसार के बंधनों से मुक्त करने में सहायक होता है। अब काल से मुक्ति का अर्थ ये नहीं है कि हम समय को रोक सकते हैं या मृत्यु से बच सकते हैं। इसका असली अर्थ ये है कि हम जन्म मृत्यु के चक्कर से मुक्त हो जाएं और संसार के मोह माया से ऊपर उठकर परमात्मा में समा जाएं। जब हम मालिक की शरण में पूरी तरह समर्पित हो जाते हैं तब ये काल चक्कर हमें प्रभावित नहीं करता। काल से मुक्ति प्राप्त करने का मार्ग कठिन नहीं है। हमें बस मालिक की भक्ति, सत्संग, सेवा, ध्यान और नाम स्मरण का पालन करना है। यदि हम इन मार्गों पर चलेंगे तो काल का बंधन धीरे धीरे ढीला होता जाएगा और हम परमात्मा के शरण में पहुंचकर सच्ची मुक्ति प्राप्त कर सकेंगे। आओ हम सभी इस मार्ग पर चलें और अपने जीवन को सार्थक बनाएं। फिर सत्संग की समाप्ति के बाद दोनों सदगुरुओं ने संगत को राधा स्वामी बुलाया और स्टेज से चले गए। फिर कुछ मिनटों के बाद दोनों सदगुरुओं ने खुली कार में संगत को दर्शन दिए थे।
संगत जी, ये था 14 सितंबर दिन शनिवार का डेरे का माहौल, जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया है जी। संगत जी, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संगत तक शेयर करें जी, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लें जी, ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें सबसे पहले आप तक पहुंच सके जी। राधा स्वामी जी।